Hi everyone, welcome back to the channel. तो दोस्तों, आज की ये जो वीडियो रहने वाली है वो Jharkhand B.Ed Entrance Exam से रिलेटेड है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिंदी के सिलेबस को। तो जो हमारा हिंदी का सेक्शन है उससे 15 क्वेश्चंस हमारे एग्ज़ाम में आएंगे। तो ज़रूरी है कि हम इसके सिलेबस को समझ लें और उसी के अकॉर्डिंग अपनी स्टडीज़ करें, ठीक है। तो सबसे पहले आप समझते हैं कि ये जो हिंदी का आ, हिंदी का जो सेक्शन है उससे कितने क्वेश्चंस आएंगे। तो 15 क्वेश्चंस आने वाले हैं और आप आप लोग इस बात को समझ के चलिए कि आप लोग अच्छे से और आराम से इसमें स्कोर कर सकते हो। एंड जो हिंदी का क्वेश्चन रहता है ना, वो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है रेदर देन रट्टाफिकेशन, ठीक है। मतलब आपको रटने वाली चीज़ें ज़्यादा नहीं करनी है, इसमें समझने वाली चीज़ें ज़्यादा है, ठीक है। तो कुछ ही मिनिमल टॉपिक से अगर वो आप कंप्लीट कर लेते हो तो आप अच्छा स्कोर कर सकते हो, ओके। तो सबसे पहले एक और बात कि ये जो हिंदी का सिलेबस मैंने कंपाइल किया है वो मैंने जो फॉर्मल सिलेबस होता है हिंदी का वो तो है ही, प्लस जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रहे हैं जैसे 2022 का एंड 2023 का भी जो क्वेश्चन रहा हिंदी का, हिंदी के सेक्शन का, तो सबको मैंने एनालाइज करके दोनों को मर्ज करके ये आपका सिलेबस, डिटेल सिलेबस मैंने कंपाइल किया है। एंड मैं इसको आपको समझाते भी चलूँगी कि आप इसको कहाँ से पढ़ सकते हो, कैसे पढ़ सकते हो, ठीक है। तो गाइस चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सो uh, सबसे फर्स्ट पॉइंट है हमारा वर्ण विचार। तो वर्ण विचार से हमारा क्या क्या क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो वर्ण विचार में uh, सबसे पहले इसका सब टॉपिक होगा वर्णमाला, ठीक है। तो वर्णमाला हमें पढ़ना है, वर्ण, स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण, तो इन सब की परिभाषा, इनके भेद प्रकार, ठीक है। और जैसे कि व्यंजन के भेद से क्वेश्चन आ चुका है तो इसमें इसके अंदर में सघोष, अघोष, अल्पप्राण क्या होता है, महाप्राण क्या होता है, ठीक है। तो मतलब कॉन्सेप्ट आपको समझ के चलना है कि ये इसके अंदर जो भी चीज़ें आती हैं उनको, उनके बारे में थोड़ी बस समझ रखनी है, तो क्वेश्चन हमारा टैकल हो जाएगा वहाँ, ठीक है। अब वर्तनी पर आते हैं तो वर्तनी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। वर्तनी का मतलब होता है स्पेलिंग्स, ठीक है। तो स्पेलिंग्स ऐसा पूछता नहीं है, बट एक लुक हम लोग ले लेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा वैसा कुछ है नहीं। एक बार जस्ट देख लेना है कि स्पेलिंग्स जो भी टफ स्पेलिंग्स होते हैं हिंदी में वो एक बार देख करके जाना है, बाकी उतना इम्पोर्टेंट नहीं है ये, ठीक है। अब संधि पर बात करते हैं तो संधि से क्वेश्चन रेयर है कि आएगा, अभी तक तो नहीं आया है, बट एक बहुत ही छोटा सा ट्रिक होता है संधि के जो भी भेद होते हैं उसको पहचानने का तरीका जो भी होता है। तो अगर संधि से वो लोग पूछेंगे भी तो यही पूछेंगे कि ये किस प्रकार की संधि है ये बताओ, ठीक है। तो उस क्वेश्चन के लिए भी हमें प्रिपेयर रहना है। तो बस एक बहुत ही छोटा सा ट्रिक होता है जिससे कि आप लोग संधि के सारे टाइप पहचानना सीख जाओगे, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, तो here we go. हाँ, तो अब नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक रहने वाला है वो शब्द विचार है। और शब्द विचार में सबसे पहले उपसर्ग और प्रत्यय, ठीक है। तो उपसर्ग क्या होता है, जो किसी भी शब्द के आगे में जुड़ करके उसका अर्थ बदल देता है तो वो उपसर्ग कहलाता है। फिर उसके बाद प्रत्यय जो लास्ट में लगता है, ठीक है। तो ये सब थोड़ा थोड़ा बेसिक इसका कॉन्सेप्ट भी प्लस कुछ वर्ड्स भी हम लोग देख करके जाएंगे, क्योंकि प्रत्यय से क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। अब समास पर, तो समास से क्वेश्चन नहीं आया है, बट प्लीज़ एक बार देख लीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ज़्यादा कुछ लेंदी सा उसमें नहीं पढ़ना है, मतलब बेसिक इसके जो भी टाइप्स होते हैं वो हमें कर लेना है, ठीक है। और अब शब्द भेद पर आते हैं, तो शब्द भेद ही इम्पॉर्टेंट है और उसमें भी उत्पत्ति के आधार पर जो शब्द भेद होता है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो इसमें क्या क्या आ जाएगा, तत्सम, तद्भव, संकर शब्द जो होते हैं, फिर देशज, विदेशज, ठीक है। तो ये सारे शब्द किनको तत्सम कहा जाता है, तद्भव किस किनको कहा जाता है, एक तो परिभाषा और कुछ एग्जाम्पल्स भी हमें देख करके जाने हैं, ठीक है। अब उसके अलावा रचना के आधार पर रूढ़ रूढ़ शब्द होते हैं, यौगिक, योग, योगरूढ़, तो ये सब भी हल्का हल्का देख करके जाना है। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें क्या रहने वाला है, शब्द विचार में ही हमारा रहने वाला है शब्द भेद, और शब्द भेद में भी ये तत्सम तद्भव वाला सेक्शन, ठीक है। और रचना के आधार पर भी बस थोड़ा थोड़ा सा देख करके जाना है। मैं फिर से बोल रही हूँ क्योंकि कुछ ऐसा नहीं है कि बिल्कुल जिनसे उन्होंने पूछा है उसी से पूछेंगे। अब शब्द भेद से उत्पत्ति के आधार पर जो भी भेद है उनसे क्वेश्चन बना है, तो रचना के आधार पर भी हम लोग को प्रिपेयर करके जाना चाहिए, ठीक है। I am saying that बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बट इसको भी थोड़ा देख करके जाना है, ठीक है। नेक्स्ट पर आते हैं, प्रयोग के आधार पर विकारी अविकारी शब्द और अर्थ के आधार पर भी भेद होते हैं, जैसे कि अनेकार्थी शब्द, पर्यायवाची शब्द, ठीक है। तो ये सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस आप लोग उत्पत्ति के आधार पर और रचना के आधार पर पढ़ के जाना, ठीक है। अब नेक्स्ट वाक्य विचार है, तो वाक्य विचार में यहाँ पे वाक्य किसे कहेंगे, ठीक है, वाक्य के अंग क्या होते हैं, जैसे उद्देश्य, सब्जेक्ट, प्रेडिकेट, विधेय जिसको कहते हैं, ठीक है। और उसके बाद वाक्य के भेद, हाँ ये इम्पॉर्टेंट है, अर्थ के आधार पर और रचना के आधार पर, ठीक है। तो ये हमें पढ़ करके जाना है, ठीक है। जैसे कि प्रश्नवाचक वाक्य रहा, निषेधवाचक, मतलब इस तरह से जो भी वाक्य के भेद होते हैं वो पढ़ करके जाना है, ठीक है, समझ करके जाना है एटलीस्ट, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट आते हैं हिंदी व्याकरण पर, ठीक है। तो अब आप लोग समझिए कि ये जो हिंदी व्याकरण है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो मेजर क्वेश्चन बनते हैं वो हिंदी व्याकरण से ही बनते हैं। तो सबसे पहले इसमें हमें संज्ञा पढ़नी है, ठीक है। तो संज्ञा बहुत ही ईजी सा टॉपिक है, एक बार बस हम लोग देख लेंगे उसके भेद और कुछ कुछ ऐसा ही, ठीक है, जो भी इंपॉर्टेंट लगे। अब सर्वनाम, सर्वनाम के बारे में बात करें तो इसमें भी परिभाषा, भेद और उदाहरण, ठीक है। तो अब सर्वनाम से एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि इसके कितने भेद होते हैं, ठीक है। तो इसके कितने भेद होते हैं और इसी तरह से क्वेश्चन और भी कुछ पूछ सकता है कि एक सेंटेंस दे दिया गया आपको और उसमें पूछा जाए कि सर्वनाम इसमें से कौन है, ठीक है। तो ये पढ़ के जाना है हमें, ठीक है। फिर अब आते हैं विशेषण पर, मतलब एडजेक्टिव, जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं उन्हें हम विशेषण कहते हैं। तो विशेषण बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि पिछले बार ही विशेषण से बहुत सारे क्वेश्चन आए थे, ठीक है। आ, मतलब दो तीन क्वेश्चन तो आई थिंक मैंने देखा ही कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आए हैं, ठीक है। तो परिभाषा और भेद इनके, ठीक है, और इनके क्या होते हैं, चार भेद होते हैं, विशेषण के चार भेद होते हैं। और ये इन चारों भेदों में देखो मैंने लिख रखा है ये चारों भेद, तो इसमें भी फर्स्ट वाला जो है सर्वनामिक विशेषण, और उसके भी दो जो काइंड्स हैं, मौलिक और यौगिक, तो ये पढ़ करके जाना, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी एक बार बस देख लेना है उसको, ठीक है। अब नेक्स्ट पर हम लोग बढ़ते हैं। ओके हम्म अब प्रविशेषण, प्रविशेषण का मतलब होता है एडवर्ब, ठीक है। जो भी विशेषण की adverb, what does it mean, हाँ, क्रिया की विशेषता जो बतलाते हैं उनको प्रविशेषण कहते हैं, यही ना, हाँ यही होगा, ठीक है, एडवर्ब। और क्रिया तो वर्ब है, मतलब कि एडवर्ब भी बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ नहीं पढ़ना, छोटा सा बिल्कुल टॉपिक है, किसको कहते हैं, बस कॉन्सेप्ट आप लोग क्लियर कर लीजिए कि किसको कहते हैं और कुछ उसका एग्जाम्पल समझ लीजिए, तो क्वेश्चन आराम से वहाँ टैकल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पर आते हैं हम लोग, क्रिया, ठीक है, वर्ब, वर्ब का भी वही क्या करना है, परिभाषा समझ लेना है। और इसमें एक धातु, धातु पढ़ना होता है, रूट जिसको हम लोग बोलते हैं, तो मूल धातु, यौगिक धातु, ये पढ़ करके जाइएगा क्योंकि धातु से क्वेश्चन आ चुका है और उसके पार्ट से भी क्वेश्चन आया है, ठीक है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखोगे तो आपको पता चलेगा किससे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। फिर उसके बाद इस क्रिया के भेद भी पढ़ लेने हैं, सकर्मक, अकर्मक, ठीक है, बहुत छोटा सा टॉपिक है। अब वाच्य, वाच्य से बिल्कुल क्वेश्चन बनता ही बनता है, जैसे हम लोग इंग्लिश में पढ़ते हैं ना voice, active voice, passive voice, ठीक है, तो वही यहाँ पर भी है हिंदी में, वाच्य, कृतवाच्य, क्रमवाच्य और ये हमारा भाववाच्य, ठीक है। तो एक्टिव, पैसिव, इम्पर्सनल वॉइस, ये तीनों है, तो इनको बिल्कुल पढ़ के जाइए क्योंकि इससे बिल्कुल क्वेश्चन बनता ही बनता है। वाच्य बहुत इंपॉर्टेंट है क्रिया में, और क्रिया में ही धातु बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और काल से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कुछ ऐसा पूछेगा नहीं, बस थोड़ा सा देख लेना है। और ये सब तो पढ़ते ही आ रहे हैं हम लोग, तो वर्तमान, भूतकाल और ये भविष्यत काल एक बार ही बस देख लेना है, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं कि हिंदी व्याकरण में ही और क्या पढ़ना है। तो अव्ययी पढ़ना है, ठीक है, इसका परिभाषा, भेद, और इसके जो भेद होते हैं वो चार भेद होते हैं। तो इसी में हमारा क्या आ जाता है, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, कंजक्शन जिसको बोलेंगे, समुच्चय बोधक, फिर विस्मयादि बोधक, इंटरजेक्शन, प्रीपोजिशन, ठीक है। तो ये सारा जो है बस वन गो एक बार देख लेना है हम लोग को, इससे भी अव्यय से भी क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। तो ये आई थिंक बस इतना ही था इसमें तो, हाँ हिंदी व्याकरण में बस हमारा इतना ही था, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, ठीक है। विशेषण में भी अच्छे से डिटेल में पढ़ना है, प्रविशेषण, क्रिया, अव्यय, इतना पढ़ना है। और अब अवॉइडेबल टॉपिक्स पर हम लोग बात कर लेते हैं। अवॉइडेबल टॉपिक्स का मतलब है जिससे अभी तक क्वेश्चन आए नहीं है। हिंदी ग्रामर का ये लोग पार्ट है, ठीक है, बट आ, मतलब कि बट क्वेश्चन इससे आए नहीं है तो टाइम वेस्ट ज़्यादा करना बेकार है। अपठित गद्यांश मतलब अनसिन पैसेज नहीं आएगा क्योंकि पंद्रह मार्क्स का है तो वो अगर वो देंगे तो पाँच मार्क्स, पाँच क्वेश्चन तो इसी में चला जाएगा, ठीक है। तो नॉर्मली हिंदी जिस भी एग्ज़ाम में आती है तो उसमें गद्यांश या पद्यांश से क्वेश्चन बनते हैं, बट इसमें नहीं आएंगे क्योंकि अभी तक आए भी नहीं है and that's not even possible, okay, कि इतने कम क्वेश्चन हैं उनमें भी ये गद्यांश ऐड करते हैं, तो अभी तक आए नहीं है, तो don't waste time. विलोम शब्द, पर्यायवाची मुहावरे, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ये सारे जो है एक एक बार आप देख सकते हो और वो बिल्कुल एंड में देखना, क्योंकि अभी तक का तो रिकॉर्ड है कि ऐसा पूछा नहीं गया है, बट एक बारी देख लेना लास्ट टाइम में जब टाइम बचे, जब सारा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आप लोग कर लो, उसके बाद जो नॉर्मल और बेसिक विलोम शब्द और पर्यायवाची मुहावरे ये सब एक बारी देख करके जाना, ठीक है। और अलंकार, रस ये बिल्कुल नहीं आएगा, अपठित गद्यांश बिल्कुल नहीं आएगा। बाकी ये चारों आप लोग जो बीच में मैंने लिखे हैं विलोम शब्द से लेकर के अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वहाँ तक आप लोग कर सकते हो, ठीक है। और जब मैंने एग्ज़ाम दिया था, ठीक है, तब मैंने विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, मुहावरे ये सारे बहुत ज़्यादा पढ़े थे, मतलब उस टाइम मुझे पता नहीं था कि इससे क्वेश्चन नहीं बनते, और वही जब एग्ज़ाम में पेपर देखा तब कॉन्सेप्चुअल बहुत ज़्यादा था, तो खैर कि मैंने ये सारे भी टॉपिक्स पढ़ लिए थे, ठीक है। तो एक बार मैं बस समराइज़ कर दे रही हूँ, एक बार आप लोग समझिएगा कि हमारा जो हिंदी है, हिंदी में हम लोग को चार सेक्शन से पढ़ना है, तैयारी करना है और बेसिकली ध्यान देना है किस पर, बेसिकली हमें ध्यान देना, ओके फिर से मैं एक बार बोलती हूँ, ठीक है, कि बेसिकली हमें हिंदी के सेक्शन में ध्यान देना है कॉन्सेप्ट पर, कॉन्सेप्ट हमें बनाना है, बिल्ड करना है, ठीक है, क्योंकि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो इसमें चार सेक्शन में मैंने बांटा, वर्ण विचार, वर्ण विचार से जो भी क्वेश्चन थे उसमें वर्णमाला, वर्तनी, संधि, ये तीनों से पढ़ना है हमें। फिर उसके बाद शब्द विचार है, जिसमें कि उपसर्ग, प्रत्यय, शब्द के भेद, तत्सम, तद्भव, इसमें अच्छे से पढ़ना है। फिर वाक्य विचार, वाक्य के अंग, वाक्य के भेद एक बार देख लेना है हमें। फिर उसके बाद हिंदी व्याकरण में भी हिंदी व्याकरण बहुत अच्छे से पढ़ना है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विशेषण को डेप्थ में पढ़ लेना है, प्रविशेषण, क्रिया, क्रिया और उसके बाद धातु पढ़ना है, वाच्य पढ़ना है और अव्यय पढ़ना है, उसके साथ ही कंजक्शन, प्रपोजिशन जो भी था, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक, क्रिया विशेषण, ये सारा हमें पढ़ लेना है, ठीक है। I think यहाँ तक मैं क्लियर हूँ कि आपका डिटेल सिलेबस क्या होने वाला है, ठीक है। और इसके अलावा कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। एंड अगर आपको मतलब देख करके लग रहा हो कि अरे ये सारी चीज़ें तो सुनी ही नहीं है कभी, इस तरह से भी लग सकता है, ठीक है, बट ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप नॉर्मली देखो, एक बुक मैं बता रही हूँ, लूसेंट हिंदी ग्रामर की बुक आती है, तो मेरी सिस्टर की वो थी बुक, तो जब जब मेरा एग्ज़ाम था तो मैंने उसी से पढ़ा था, सिर्फ उसी से पढ़ा था, और कहीं मतलब प्रैक्टिस सेट ये सब।
लास्ट में जब प्रैक्टिस करना होगा तो उससे रिलेटेड भी मैं बताऊंगी कहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। बट अभी का जो स्टार्टिंग टाइम है आप लोग बिल्कुल कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर ही टाइम दो कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग पढ़ सको। तो लूसेंट की जो हिंदी ग्रामर की बुक आती है वो बहुत अच्छी है। अगर आपको बुक नहीं लेना है that totally fine, ठीक है। आपको आराम से ये सारा टॉपिक आप लोग यूट्यूब पे सर्च करो और एक दो चैनल्स हैं जो कि बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, जैसे कि स्टडी 91 में एक सर है वो पढ़ाते हैं हिंदी, और हिंदी के लिए और भी एक दो टीचर्स हैं, मतलब कि जो भी आपको अच्छा लगेगा वो आप लोग सर्च करो एंड ये सारे जो टॉपिक्स हैं उनको सर्च करते हुए एक एक करके पढ़ते जाओ, कॉन्सेप्ट क्लियर करते जाओ, ठीक है। एट the last जब आप लोग कंप्लीट कर लोगे, कॉन्सेप्ट समझ लोगे, उसके बाद लास्ट में प्रैक्टिस करनी है और साथ साथ में कॉन्सेप्ट को भी रिवाइज करते जाना है। तो बस हिंदी के लिए इतना ही रहेगा, बहुत ज़्यादा कुछ प्रेशर लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। बहुत ही नॉर्मल सा सिलेबस है इसका। अभी से लेकर के दो महीने का टाइम है, दो महीने बहुत होते हैं। अगर आप लोग अभी से भी टाइम दोगे, even four four hours four to five hours भी दोगे इसके प्रिपरेशन, इस एग्ज़ाम के प्रिपरेशन के लिए, तो बहुत है, मोर देन इनफ है, ठीक है। सारे सब्जेक्ट्स का मैं लेकर के बोल रही हूँ, ठीक है। तो I think I am clear now with the Hindi syllabus of Hindi and इसके साथ ही मैं इंग्लिश की भी सिलेबस पर वीडियो बनाऊँगी और अदर जो भी सेक्शंस है उन पर भी बनाऊँगी। तो अगर कोई डाउट आपका रह गया हो तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा, I will be replying you there and I will try to post videos कि आप कैसे तैयारी कर सकते हो कम टाइम में, क्या एक छोटा सा गाइडेंस जैसा कि हाँ कैसे कैसे पढ़ना चाहिए, कितना टाइम किस सब्जेक्ट को देना चाहिए, तो एक छोटा सा छोटी सी वीडियो मैं बना दूँगी।